तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है कि भारतीय डाक विभाग यानी कि इंडिया post office GDS का जो रिजल्ट है, इसका जो फर्स्ट मेरिट सूची है वो कल रात 10 बजे डिक्लेयर कर दिया गया था, जारी कर दिया गया था। मैंने कल रात में सेपरेटेड वीडियो बना करके आपको जानकारी भी दिया था। देखिए, काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका कि इस फर्स्ट मेरिट सूची में नाम आया है, लेकिन वहीं पर काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे भी हैं ना जिनका कि अच्छे परसेंटेज होने के बावजूद भी फर्स्ट मेरिट सूची में नाम नहीं आया है। देखिए, आप सभी लोग को घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी मात्र फर्स्ट मेरिट सूची जारी हुई है, ठीक है ना। अभी टोटल यहां पर सात से आठ मेरिट सूची जारी किया जाएगा, क्योंकि सिलेक्शन प्रोसेस का जो लास्ट डेट है आप सभी लोग को मालूम होगा कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक जो है मेरिट सूची आने का सिलसिला चलता रहेगा। और काफ़ी सारे बच्चे मुझे मैसेज कर रहे थे, कॉल कर रहे थे और परेशान भी हैं, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं ना, देखिए, जिनका मेरिट सूची में नाम आने के बावजूद भी डिपार्टमेंट ऑफ post office की तरफ से मैसेज नहीं आया है, मेल नहीं आया है। तो आप सभी लोग को घबराने की जरूरत नहीं है, एक से दो दिन का वेट आप लोग कीजिए, आपके मोबाइल पर मेल मैसेज आ जाएगा। देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका जो फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो कब होगा और कब तक आपको करवा लेना है, किस जगह पर होगा, उसके बारे में जानकारी दूंगा। देखिए, ग्यारह सर्कल का जो रिजल्ट है ना दोस्तों, वो अभी जारी नहीं किया गया है, जिसमें कि हिंदी भाषी क्षेत्र आते हैं, जिसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इस तरह के राज्य हैं। तो इसका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा उसके बारे में आज की इस वीडियो में जानकारी दूंगा। और टोटल यहाँ पर बारह सर्कल का रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया गया है, जिनमें से ये सारे जो है स्टेट आते हैं, इनका कट ऑफ कितना गया है उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। तो आज का जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यूबल होने वाला है। वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। देखिए दोस्तों, जितने भी सर्कल का यहाँ पर रिजल्ट जारी किया गया है ना, उसका पीडीएफ जो है मैंने टेलीग्राम चैनल पर कल रात में ही डाल दिया है। अगर अभी तक आप सभी लोगों ने रिजल्ट को चेक नहीं किया है तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर विजिट कीजिए, वहां पर मैंने सभी सर्कल का पीडीएफ डाल दिया है, वहां से आप अपना रिजल्ट जो है चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं जो चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस सीटों पर वैकेंसी आई थी, जिसमें कि बीपीएम, एबीपीएम और डाक सेवक के पद पर यह भर्ती आई थी। इसका फर्स्ट मेरिट सूची जो है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। देखिए, यहां पर बताया गया है दोस्तों फर्स्ट मेरिट सूची में कि इसका जो फर्स्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो लास्ट डेट रखा गया है ना, वो तीन सितंबर दो हज़ार चौबीस तक जो है रखा गया है। जितने भी कैंडिडेट का फर्स्ट मेरिट सूची में नाम आया है उनको हर हाल में तीन सितंबर दो हज़ार चौबीस तक जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको करवा लेना है। कहां पर करवाना है मैंने आपको पहले भी बताया था और फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए, अगर आपका सिलेक्शन जो है बीपीएम पोस्ट पर हुआ है ना, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, अगर आपका सिलेक्शन जो है बीपीएम पोस्ट पर हुआ है तो आपको जो है डिविजनल हेड में, जी हां दोस्तों, डिविजनल हेड में आपका जो है यहां पर होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। उसके अलावा अगर आपका जो सिलेक्शन है वो एबीपीएम या फिर डाक सेवक के पद पर हुआ है तो सब डिविजनल हेड ऑफिस में आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या लेकर के जाना है सर ये बता दीजिए। तो देखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको जो है जितने भी ओरिजिनल आपके डॉक्यूमेंट्स है, जो मैंने कई बार आपको बताया है, जिसमें आपके दसवीं के मार्कशीट होंगे, कास्ट सर्टिफिकेट होगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, मेडिकल सर्टिफिकेट होगा, है ना, करेक्टर सर्टिफिकेट वगैरह होगा, ये सारी चीज़ें आपको लेकर के जाना है। सबके दो दो फोटो कॉपी करवा लीजिएगा और सभी में सेल्फ अटेस्टेड आपको कर लेना है डॉक्यूमेंट्स में, ठीक है ना। जो फोटो कॉपी करेंगे उसमें सेल्फ अटेस्टेड करके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पहुंचना है। तीन सितंबर से पहले पहले हर हाल में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है करवा लेना है। अब देखिए जितने भी कैंडिडेट का नाम आ चुका है फर्स्ट मेरिट सूची में, उनका जो है मोबाइल पर अगर मैसेज ईमेल नहीं आया ना तो आपको देखिए घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। एक से दो दिन का वेट कीजिए, आपके मोबाइल पर जो है मेल या फिर मैसेज जो है आ जाएगा, ठीक है ना। आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए। कभी कभी क्या होता है कि टेक्निकल इशू के कारण, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों के पास मैसेज और मेल भेजने होते हैं ना, यही रीजन है कि काफ़ी सारे बच्चों के पास नहीं भी पहुंच पाता है, तो आप लोग को बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और देखिए एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ, काफ़ी सारे बच्चों के मन में ये क्वेरी चल रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में यहाँ पर कंप्यूटर सर्टिफिकेट बिल्कुल भी नहीं लगेगा, आप लोग मत घबराइए, ठीक है ना। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कंप्यूटर सर्टिफिकेट अगर है तो ठीक है, लेकर के चले जाइएगा, और अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नोटिफिकेशन में कहीं भी नहीं बताया गया है कि आपका कंप्यूटर सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है ना। बिल्कुल यहाँ पर कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं लगेगा, केवल कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, उसके लिए एक अंडरटेकिंग फॉर्म अप्लाई करवाया जाएगा और वो आप जो है वहाँ पर फिल कीजिएगा, उसमें आपको यस भरना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर दोस्तों टोटल बारह स्टेट का जो है रिजल्ट जारी किया गया है, जिसमें कि आंध्र प्रदेश, असम, दिल्ली, गुजरात, कर्नाटक, उसके अलावा केरल, महाराष्ट्र, ओडिशा, पंजाब, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल जो है शामिल है। और इन सभी स्टेट का जो कट ऑफ है ना इस बार बहुत ज़्यादा हाई गया है। मैं आपको शुरुआत से ही बता रहा था कि इस बार का जो कट ऑफ है ना वो आपको 99 और 100 परसेंट के आसपास देखने को मिलेगा। अभी आंध्र प्रदेश के आप किसी भी डिवीजन को उठा करके देख लोगे ना, सभी जगह का जो कट ऑफ गया है वो सौ परसेंट गया है, नाइन्टी परसेंट गया है। इसी प्रकार से आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा। वे चाहे रिजर्वेशन कोटे से बिलोंग करते हैं या फिर अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सभी का यहाँ पर कट ऑफ नाइन्टी और हंड्रेड परसेंट गया है। उसके अलावा अगर कम कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा तो आपको थोड़ा सा उड़ीसा में देखने को मिलेगा। उसके अलावा महाराष्ट्र में आपका यहाँ पर थोड़ा सा कम कट ऑफ गया है, असम का कट ऑफ जो है थोड़ा कम गया है। उसके अलावा गुजरात का जो कट ऑफ है, यहाँ का कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा ना तो बच्चों का सिलेक्शन जो है अठासी परसेंट में हुआ है, नब्बे परसेंट में हुआ है, बानवे परसेंट में भी हुआ है। अलग अलग डिवीजन का जो कट ऑफ है ना, असम हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, उसके अलावा उड़ीसा हो गया, यहाँ का कट ऑफ जो है अलग अलग गया है। अगर आपके कम परसेंट मार्क्स है, जैसे सपोज that अगर आपके सत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट मार्क्स है, तो आपको यहाँ पर घबराने की जरूरत नहीं है। अभी आप लोग को हिम्मत रखना है, ठीक है ना। ये मत सोचिएगा कि यार इतना ज़्यादा कट ऑफ जा रहा है तो मेरा तो नाम बिल्कुल भी नहीं आ पाएगा। आप लोग थोड़ा सा धैर्य रखिएगा। अगर आपने नॉर्थ ईस्ट से फॉर्म को अप्लाई किया है, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड हो गया, मेघालय से फॉर्म अगर आपने अप्लाई किया ना, तो आपका मेरिट सूची में नाम आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि वहाँ का कट ऑफ जो है काफ़ी कम जाता है। काफ़ी सारे कैंडिडेट मुझे मैसेज कर रहे थे, कॉल कर रहे थे, उनमें से मान्या जी हो गई, उसके अलावा हिमानी जी हो गई, राहुल हो गया, उसके अलावा अजीत हो गया, कुलदीप हो गया, मतलब देखिए सभी का नाम ले पाना पॉसिबल नहीं है। लेकिन मान्या जी यहाँ पर बता रही थी कि सर मैं जो है छतरपुर मध्य प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, मेरे 76% मार्क्स हैं, तो क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा? उन्होंने नॉर्थ ईस्ट से फॉर्म को अप्लाई किया है। तो देखिए उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि आपका सिलेक्शन जरूर होगा, आप लोग थोड़ा सा जो है पेशेंस रखिए, ठीक है ना, क्योंकि अभी फर्स्ट मेरिट सूची यहाँ पर जारी हुई है, अभी टोटल यहाँ पर आठ मेरिट सूची जारी होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इकतीस दिसंबर 2024 तक जो है ये मेरिट सूची का सिलसिला चलता रहेगा। और देखिए जिन भी बच्चों का मेरिट सूची में नाम आ चुका है, अगर वे तीन सितंबर 2024 तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाते हैं तो उनका कैंडिडेचर जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा, फिर आपको जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाएगा। इसलिए कह रहा हूं कि तीन सितंबर 2024 से पहले पहले आप जो है अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लीजिएगा। अब सवाल ये आता है कि सर ये बताइए कि सेकंड जो मेरिट सूची है वो कब जारी किया जाएगा, उसके अलावा जो है और भी बहुत सारे क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि जो सेकंड मेरिट सूची है ना उसमें अब 20 से 25 दिन का समय लगेगा, यानी कि आपको सितंबर के 20 तारीख तक, जी हाँ दोस्तों सितंबर माह के 20 तारीख तक जो है आपको सेकंड मेरिट सूची देखने को मिल जाएगा। और अब होगा क्या कि जैसे जैसे मेरिट सूचियाँ जारी होती जाएंगी ना वैसे वैसे कट ऑफ जो है यहाँ पर डाउन होता जाएगा, क्योंकि फर्स्ट मेरिट सूची का ही कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है। अब सेकेंड मेरिट सूची आएगी, थर्ड मेरिट सूची आएगी ना, तो आपको जो है इसमें कट ऑफ में आपको गिरावट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो 20 से 25 दिन आप लोग और वेट कीजिएगा, सेकंड मेरिट सूची जो है बहुत जल्द जारी होने वाली है। बाकी 11 सर्कल का रिजल्ट कब होगा जारी सर, इसका इसके बारे में बता दीजिए। तो दोस्तों देखिए जितने भी स्टेट का अभी मेरिट सूची जारी नहीं किया गया है फर्स्ट मेरिट सूची, उनके लिए कहना चाहूँगा कि दो से तीन दिन आप लोग वेट कीजिए। दो से तीन दिन के अंदर जितने भी हिंदी भाषी क्षेत्र का जो अभी मेरिट सूची जारी नहीं हुआ ना, उसका मेरिट सूची यहाँ पर जारी कर दिया जाएगा, जिसमें कि मध्य प्रदेश का नाम आता है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड का नाम आता है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, उसके अलावा नॉर्थ ईस्ट में ये सभी के सभी स्टेट आते हैं, उसके नाम आते हैं, और जम्मू कश्मीर भी शामिल है। और देखिए यहाँ के कट ऑफ की अगर मैं बात करूंगा ना तो ये मत सोचिएगा कि 80 परसेंट कट ऑफ जाएगा या फिर 75 परसेंट में मेरा जो है नाम आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ का कट ऑफ जो है आपको 99 और 100 परसेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि ये हिंदी भाषी क्षेत्र है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा कंपटीशन रहेगा। आप किसी भी डिवीज़न का उठा लीजिए, आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो ना, यहाँ का कट ऑफ आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। हो सकता है कि कोई कोई जो डिवीज़न है वहाँ का कट ऑफ आपको 90 परसेंट देखने को मिल जाए, नहीं तो ज़्यादातर आपका जो कट ऑफ है ना वो 99 और 100 परसेंट ही देखने को मिलेगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए कहना चाहूँगा कि उनका अगर 90 परसेंट जो है मार्क्स होंगे या फिर 80 परसेंट भी मार्क्स होगा ना, तो किसी ना किसी मेरिट सूची में पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट का नाम आ जाएगा। आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइए, बस थोड़ा सा आप लोग पेशेंस रखिएगा, ठीक है ना। और जैसा कि मैंने आपको बताया है दोस्तों कि सभी सर्कल का जो रिजल्ट है, जो पीडीएफ है, वो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाला है, वहां पर जा करके आप सभी सर्कल का पीडीएफ जो है देख सकते हो, रिजल्ट चेकआउट कर सकते हो। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए जितने भी कैंडिडेट का हाई स्कूल में परसेंटेज सत्तर परसेंट हो, पचहत्तर परसेंट हो या फिर अस्सी परसेंट मार्क्स हो, उनके लिए कहना चाहूँगा, अगर आपने नॉर्थ ईस्ट के अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय से फॉर्म को अप्लाई किया होगा या फिर गोवा डिवीजन से आपने फॉर्म को अप्लाई किया होगा ना, जो कि महाराष्ट्र के अंडर में आ जाता है, ठीक है ना, वो डिवीजन लग जाता है, तो आपका सिलेक्शन होने के चांसेस है। आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, चौथा पांचवी मेरिट सूची तक आप लोग जो है अपना रिजल्ट को जरूर से जरूर चेक करना है। जितने भी कैंडिडेट का यहाँ पर फर्स्ट मेरिट सूची में नाम आ चुका है उनको मैं अपने दिल से हार्दिक बधाई देना चाहूँगा और कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग अपनी लाइफ में खूब आगे बढ़िए, खूब तरक्की कीजिए। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए इस अपडेट के रिगार्डिंग में आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी अपडेट हो, कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप सभी लोग कमेंट कर सकते हो। बाकी इंस्टाग्राम आईडी का जो लिंक है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां पर जा करके आप जो है मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।